Hello friends, आज हम बात करते हैं कि EMF हम किसे कहते हैं। फ्रेंड्स, EMF की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है electromotive force. ठीक है, तो इसको हम कुछ इस तरह से समझते हैं। फ्रेंड्स, मान लीजिए कि ये हमारे पास एक कॉपर का कंडक्टर है, यानी कि कॉपर की तार है, और इस कॉपर की तार में क्या होंगे, बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, ठीक है, जिन पर नेगेटिव चार्ज होता है। तो जैसे ही हम यहां से बैटरी को, यहां से इस कंडक्टर को यहां से बैटरी के साथ कनेक्ट करते हैं, ये हमारे पास क्या है, बैटरी है, और इस बैटरी का यहाँ पर ये प्लस टर्मिनल है और ये माइनस टर्मिनल है। तो जब प्लस को एक टर्मिनल के साथ कनेक्ट करते हैं इस कंडक्टर के, और यहाँ पर जो ये हमारे पास तार है इसका दूसरा टर्मिनल हम यहाँ पर इस बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते हैं, तो इस तार के अंदर से जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो नेगेटिव चार्ज होने के कारण एक प्लस की तरफ जो है मूव करना स्टार्ट करते हैं, जिसके चलते हमें एक करंट मिलती है, यानी कि इन इलेक्ट्रॉन्स पर एक एनर्जी मिलती है, उसी एनर्जी के चलते ये एक डायरेक्शन में आते हैं इलेक्ट्रॉन्स और हमें एक इलेक्ट्रिक करंट मिलती है। तो बिना एनर्जी के ये एक डायरेक्शन में फ्लो थोड़ी करेंगे हमारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तो इन पर एक एनर्जी लगी और वो एनर्जी किसने प्रोवाइड की, ये जो हमारे पास बैटरी है इसने प्रोवाइड कर दी। ठीक है, अब मान लीजिए कि हमारे पास ये जो बैटरी है ये पर कूलम्ब ऑफ चार्ज पर, यानी कि पर कूलम्ब ऑफ चार्ज पर जो एनर्जी इन इलेक्ट्रॉन्स पर लगती है, मान लीजिए कि 4 जूल्स की एनर्जी लगती है। किस पर? पर कूलम्ब ऑफ चार्ज पर। ठीक है, पर कूलम्ब ऑफ चार्ज पर हमारे पास 4 जूल्स ऑफ एनर्जी लगती है। तो अगर हम इसका EMF देखें कि इस बैटरी का EMF कितना होगा, तो इस बैटरी का EMF हो जाएगा 4/1, यानी 4 वोल्ट्स का इसका EMF हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारे पास जो EMF होता है ये क्या है कि हमारे कंडक्टर में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं या फिर चार्ज होता है, तो हर एक कूलम्ब ऑफ चार्ज पर कितनी हमारी बैटरी जो है ये एनर्जी इस पर प्रोवाइड करती है, वो ही हमारे पास क्या होता है, EMF होता है। और यहाँ पर हमने देखा कि मान लीजिए कि पर कूलम्ब ऑफ चार्ज पर 4 जूल्स हमारी बैटरी एनर्जी देती है इन इलेक्ट्रॉन्स पर, इन चार्जेस पर। 1 कूलम्ब ऑफ चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 625 into 10 to the power 16 electrons. इतने इलेक्ट्रॉन्स पर जो चार्ज होता है उसको हम 1 कूलम्ब ऑफ चार्ज के बराबर लिखते हैं। तो हमने माना कि 4 जूल्स ऑफ एनर्जी लगती है एक कूलम ऑफ चार्ज पर, यानी पर कूलम ऑफ चार्ज पर। तो इसका EMF अगर हम देखेंगे तो 4/1 क्या हो जाता है, 4 वोल्ट्स का। तो ये हमारे पास जो वोल्टेज होती है उसका ये जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, चार्ज अपान यानी एनर्जी, W अपान W क्या एनर्जी अपान चार्ज होता है। तो EMF भी हमारे पास क्या होता है, एनर्जी अपान चार्ज, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या है, EMF का यूनिट भी हमारे पास वोल्ट होता है और वोल्टेज का यूनिट भी क्या होता है, वोल्ट होता है। तो ये दोनों क्या है, EMF भी हमारे पास एक तरह से वोल्टेज ही है, ठीक है। तो जस्ट इनका जो टेक्निकल नेम इसका डिफरेंट है ना, EMF ये क्या है, एक तरह से टेक्निकल नेम है, बट इसका ये क्या है हमारे पास एक तरह से वोल्टेज ही है। तो ये जो हमारे पास कंडक्टर में जो हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो हर एक कूलम ऑफ चार्ज पर जो एनर्जी लगती है वो हमारे पास क्या होता है, EMF होता है, जिसका यूनिट होता है वोल्ट, ठीक है। सो I hope कि आपको ये क्लियर हो चुका होगा। So thank you very much.